हेलो माय यूट्यूब फैमिली, नमस्ते। कैसे हैं आप सभी? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो ये ना बुधवार का वीडियो है और सुबह का टाइम है, मतलब घर का जो है ना सब काम वाम निपट गया था। तो ना गेहूँ जो है ना वो ख़त्म हो गया है, गेहूँ नहीं मतलब आटा ख़त्म हो गया है, गेहूँ तो रखा ही है। तो मैंने सोचा ही ना अभी बस दो टाइम का जो आटा है ना बस उतना ही बचा हुआ था। तो यहाँ पे देखिए इन दोनों ड्रम में ना गेहूँ रखा हुआ है। तो ये जो बड़ा वाला ड्रम है इसमें भी गेहूँ है और जो छोटा वाला है इसमें भी है। तो बड़े वाले में ना आधा से थोड़ा सा कम था गेहूँ, ये देखिए मतलब आधा डब्बे से कम है गेहूँ। तो ये गेहूँ मेरे घर से आया है, धुल ये पूरा धुला हुआ है, बस इसको ना धूप दिखाना है और फटकना है। और ये छोटे वाले में भी पूरा जो गेहूँ है ना वो भरा हुआ है। तो अब मैं इसको ना डब्बे में मतलब डब्बे से निकाल के कट्टे में जो बोरी है उसमें डालूंगी और फिर मैं इसको धूप में दिखा दूंगी। फिर ये ना पिसने के लिए तैयार हो जाएगा, क्योंकि अभी ना थोड़ा थोड़ा इसमें मॉइस्चर रखे रहते रखे ना मॉइस्चर आ जाता है। अगर धूप में ना सुखाओ ना तो जो आटा है ना वो बिल्कुल बारीक महीन आटा नहीं बनता है, थोड़ा सा ना दरदरा सा बनता है। और धूप में दिखा दो ना तो जो रोटी है ना बहुत अच्छी बनती है, क्योंकि आटा भी बहुत अच्छे से ना सॉफ्ट सॉफ्ट आटा जो ना बिल्कुल मुलायम पिसता है। तो यहाँ पे मैंने जो बेडशीट है ना, धुली हुई बेडशीट थी तो वो मैंने बिछा दी है और उसके बाद से ना गेहूँ यहाँ पे मैं फैला दूँगी। तो धूप तो इतनी तेज़ हो ही रही है कि दो से तीन घंटे में ना गेहूँ ना बिल्कुल मतलब चरचरा सूख जाएगा। तो वो मैंने गेहूँ फैला दिया था। और ये अगले दिन का मतलब कि ये बृहस्पतिवार का वीडियो है, सुबह का टाइम है और मैं नहा के आ गई हूँ किचन में। घर का जो झाड़ू पोछा है वो तो हमारी मेड आई थी वो कर लिया है। तो मैं आ गई हूँ किचन में खाना बनाने के लिए। तो खाना बनाने से पहले मैंने सोचा ना कि आज मैं ना फेस पैक लगा लूँ, क्योंकि इतनी धूप हो रही है ना अभी दो तीन दो महीने से तो बहुत तेज़ धूप हो रही है। तो ना मतलब मेरी स्किन ना बहुत टैन हो गई है, हाथ और फेस ना बहुत ज़्यादा जो है ना वो टैन हो गया है। क्योंकि हम लोग मतलब रहती तो मैं घर में ही हूँ, लेकिन फिर भी बाहर आना जाना आना जाना ना कुछ ना कुछ लगा ही रहता है। कभी सब्जी वाला, कभी दूध, कभी कूड़ा, कभी पार्सल, कभी ऐसी भी मतलब कई काम, कपड़े फैलाओ लेके आओ, बहुत सारे काम होते हैं ना, धूप में रहता ही है। तो उसकी वजह से स्किन ना बहुत टैन हो गई थी। तो मैंने बेसन का जो फेस पैक है ना वो लगा लिया था। और यहाँ पे ना जो मम्मी है ना सुबह के टाइम पे जो सुबह की पूजा है ना आजकल मम्मी ही कर रही है। जब से मम्मी आई है ना लखनऊ में तो सुबह की पूजा की जिम्मेदारी मम्मी की हो गई है, क्योंकि बाकी काम तो सब मैं ही करती हूँ, मम्मी बस सुबह की नहा धो के ना पूजा कर लेती हैं। तो अभी ना सुबह के साढ़े छः बज रहे थे, सुबह का ही टाइम था, बिल्कुल सुबह के साढ़े छः बज रहे थे। मम्मी तो साढ़े पाँच बजे सो के उठ गई थी, मैं थोड़ा लेट मतलब मैं छः बजे करीब ना सो के उठी थी। तो यहाँ पे मैं किचन में ढूंढ रही थी पोहा बनाने के लिए मूंगफली, पोहा तो रखा हुआ था लेकिन ना मूंगफली नहीं रखी हुई थी। और ना बिना मूंगफली के ना मैं सच बताऊँ तो मुझे पोहा अच्छा ही नहीं लगता। तो फिर मैंने सोचा कि चलो अब पोहा बनाना अब कैंसिल करते क्योंकि मूंगफली नहीं रखी तो उसके बिना मज़ा नहीं आएगा पोहे का। तो खाना बनाने से पहले मैंने एक बार जो प्लेटफॉर्म और गैस की पुच जो पोछा मतलब पुछाई है ना क्लीन कर दिया मैंने, एक बार पोछ दिया है। और उसके बाद से यहाँ पे मैं चढ़ा रही हूँ दाल। और ये वाली जो दाल है ना, ये दाल जो छिलके वाली जो मैं बनाती हूँ, तो मेरी मम्मी को भी ना ये वाली दाल बहुत पसंद आई। उनको ना बहुत ही सौंधी सौंधी सी लग रही थी, वो भी बोल रही थी ना कि ये वाली दाल ना वो लेकर जाएंगी। और ये वाली जो दाल है ना बाकी दालों से थोड़ी सी सस्ती भी है और अच्छी भी है। तो ये दाल देखिए मैंने चढ़ा के चढ़ाने के लिए रख दी है। और आज मैं बना रही हूँ सब्जी जो गवार फली होता है ना हमारे यहाँ, तो उसको केवाच बोलते हैं और यहाँ पे गवार फली बोलते हैं। आप बताना आप लोग ने इस, इस सब्जी को क्या बोलते हो। तो इस सब्जी को पहले ना दोनों साइड की जो इसकी तने होते हैं ना वो निकाल निकालना पड़ता है, फिर इसको काट के फिर बनाते हैं। तो मैंने सारे जितने भी इसके साइड साइड्स जो थे ना वो मैंने निकाल दिए हैं और उसके बाद से मैंने इसको ना धो दिया, फिर काट दिया है। और ना इसको अब बना अब मैं उबालूँगी क्योंकि थोड़ा सा ना हार्ड होता है, तो हम लोग तो मतलब पहले उबालती हूँ मैं, फिर मैं इसको जो है ना बनाते हैं सब्जी, फिर तड़का बाद में लगेगा, पहले ही ना इसको उबालेंगे पाँच दस मिनट। तो मैंने देखिए जो केवाच है ना उसको उबाल दिया है और सॉफ्ट हो गया था। उसके बाद से मैंने तेल डाला, उसमें मेथी और फिर जो सब्जी उबाली थी ना वो डाल दी है, फिर हल्दी नमक और लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा जो धनिया है ना धनिया पाउडर वो मैंने डाल के ना अच्छे से कर दिया है मिक्स। तब तक वो भुनेगा और तब तक फिर मैं इधर ना एक टमाटर काट लेती हूँ इसमें डालने के लिए। इसमें या तो फिर आमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं, इसमें वैसे ये मसाले वाली भी बनती है, लेकिन मैं अभी सूखी वाली जो सब्जी है ना वो मैं बना रही हूँ। जो इसकी रसेदार सब्जी है ना उसमें ना सरसों भी पड़ता है, तो वो वाली नहीं बना रही हूँ अभी, सिंपल जो सूखी वाली सब्जी है ना वही बनाऊँगी, क्योंकि दाल के साथ खानी है ना तो सूखी सब्जी दाल के साथ अच्छी लगती है। और ये देखिए आटा का डब्बा है जो है ना, बस आज का ही जो है ना इसी टाइम का आटा बस बचा हुआ था। ये डब्बा अब मुझे धोना भी है, आज धो दूँगी मैं इसे। तो आटा बिल्कुल अब ख़त्म हो गया है, ख़त्म क्या हो गया था बल्कि कम पड़ गया था आज। तो मैंने जो परथन का आटा निकालते हैं ना, तो मैंने उसमें से जो थोड़ा सा आटा ना और मिक्स कर लिया, नहीं तो फिर आज ना उतनी रोटी बन नहीं पाती। मतलब मैं तो राइस ही खाऊंगी, मम्मी और हस्बैंड के लिए जो है ना वो मैं बनाऊंगी रोटी।
और अभी ना मैं जा रही हूँ चाय बनाने के लिए तो मैं, मैंने और मम्मी ने तो सुबह ही जब सो के उठे थे ना तो उसी टाइम हम लोगों ने चाय पी ली थी। तो अभी मेरे हस्बैंड भी सो के उठ गए और वो भी ऑस्कर की ना वॉक करवा के लेकर आ गए तो अभी वो चाय का वेट कर रहे हैं। तो मैं यहाँ पे ना इसी भगोने में बनाऊँगी चाय, क्योंकि दूध ना बहुत थोड़ा सा ही था, मतलब बस एक कप या एक कप से भी मुश्किल से चाय बनती। तो बस हस्बैंड के लिए मैंने थोड़ा सा दूध ना बचा दिया था, क्योंकि मुझे पता था वो भी सो के उठेंगे ना तो उनको भी चाय चाहिए रहेगी। तो बस यहाँ पे ना उनके लिए ही जो मैं है ना चाय बनाऊँगी। उधर मैंने चाय रख दी है बनने के लिए, जब तक उधर चाय बन रही है तब तक जो है ना इधर मैं रोटियाँ है ना वो मैं बना लेती हूँ। तो देखिए जो चाय है ना बन गई है और इतना बड़ा सा भगोना था चाय, बिल्कुल उसमें थोड़ी सी ऐसा ऐसा लग रहा था कि मतलब दो तीन दो तीन ही घूंट चाय होगी, लेकिन मतलब एक कप थोड़ा सा कम था और एक कप था पूरा, तो चाय मतलब निकल गई थी, मतलब भर की पीने भर की तो हो ही गई थी। और उसके बाद से देखिए मैंने जो कपड़े हैं ना सुबह मशीन में लगा दिए थे धोने के लिए, और ये कपड़े भी धुल चुके हैं। और मैं अपना फेस वॉश करके भी बीच में ही आ गई थी, सूख गया था ना, बेसन का फे, फेस पैक होता है ना तो जल्दी से सूख भी जाता है, तो वो मैं धो के आ गई थी। और जो मेरा मॉइस्चराइज़र वगैरह है ना वो सब मैंने लगा लिया था। और उसके बाद से फटाफट जो है ना अपने टूटे हुए स्टैंड पे कपड़े फैला दूँगी। अब बस मुझे स्टैंड भी लेकर आना ही है, अब देखो मैं कब लेकर आती हूँ। मतलब वही होता ना, एक एक ही चीज़ एक ही पैसा बचाओ और कहीं ना कहीं से ना जो खर्चे हैं ना वो होते रहते हैं। ये सोचो कि इस महीने इतने पैसे बच जाएंगे तो वो कुछ ना कुछ एक नया काम ना आ ही जाता है। अब कपड़े का स्टैंड है देखो फालतू का हो गया, मतलब वो मुझे अब ख़रीदना ही पड़ेगा, उसके बिना तो काम चलेगा ही नहीं। अभी भी बड़ी मुश्किल से काम चल रहा है, मतलब बिल्कुल स्टैंड ना टूट गया है, तो उसकी वजह से क्या हो गया ना कपड़े मैं अब ज़्यादा नहीं फैला पाती हूँ, थोड़े ही कपड़े फैला पाती हूँ। पहले स्टैंड जब सही था तो जितने भी कपड़े धो धो लेती थी सब स्टैंड पे आ जाता था, लेकिन अब टूट गया ना तो सारे कपड़े अब आते भी नहीं है, तो मुझे ना थोड़े थोड़े कप करके ना जो कपड़े हैं ना वो सुखाने पड़ते हैं। तो चलिए कपड़े मैंने फैला दिए हैं और खाना तो बन गया था, तो मैंने मम्मी को खाना दे दिया है। अभी हस्बैंड ने नहीं खाया, वो भी नहाए वहाएंगे ना फिर उसके बाद खाना खाएंगे। तब तक जो है ना मैं घर में कर देती हूँ डस्टिंग। झाड़ू पोछा तो जो है ना वो सुबह ही हो गया था। तो मैं जब खाना बना ले, आजकल क्या मेरा रूटीन, मैं अपना बीच बीच में ना रूटीन अपने हिसाब से ना चेंज कर लेती हूँ। तो अभी जैसे कि मम्मी आ रखी है ना तो सुबह के टाइम मम्मी को ना दवाई वगैरह खानी रहती है, तो मैं कोशिश करती हूँ ना जितने जल्दी हो सके ना पहले अपना खाना बनाने का जो काम है ना वो मैं कर लूँ, फिर अपना जो सफाई का काम है वो तो अपना धीरे धीरे देखो वो तो कर ही सकते हैं, वो काम कहाँ ही कहाँ ही भागे जा रहा है। जैसे हस्बैंड को ऑफिस जाना रहता है जल्दी जब जाते हैं तो फिर मैं, मुझे लगता है कि पहले मैं नाश्ता खाना बना लूँ ताकि इनसे फुर्सत मिल जाए, फिर तो अपना दिन भर हुई मैं घर पे अपनी जो सफाई का काम है ना वो मैं करती रहूँगी। तो देखिए मैंने ना बाकी पूरे घर में हर जगह की जो डस्टिंग है ना वो कर दी है। और उसके बाद से ना मैं फ्रिज को ना पोंछ रही थी।
मुझे ना फ्रिज को बस बाहर से ही पोंछना था, लेकिन मैंने जब फ्रिज खोला ना तो फिर मैंने देखा कि ना फ्रिज बहुत गंदा नहीं है, हल्का हल्का सा बिल्कुल। मैंने इसे सोचा कि चलो ना फ्रिज के अंदर भी थोड़ा थोड़ा कपड़ा इस तरह से आ, कपड़े जो है ना माइक्रोफाइबर क्लॉथ मार देती हूँ तो भी ना फ्रिज मेरा बिल्कुल चमक जाएगा। और ना सच में फ्रिज जब साफ़ रहता है ना, और फ्रिज को सोचो कि एक दिन में कितनी बार खोलना पड़ता है। फ्रिज जब साफ़ रहता है ना, जब खोलो ना तो बड़ा अच्छा सा भी लगता है। तो फ्रिज साफ़ कर लिया, तो उसके बाद से ना यहाँ पे मैं कर रही हूँ गर्म पानी और इसमें डालूँगी दो चम्मच डिटर्जेंट पाउडर, क्योंकि ना जो मेरे किचन के कपड़े हैं ना माइक्रोफाइबर क्लॉथ जिससे मैं किचन वगैरह पोंछती हूँ, डस्टिंग वगैरह करती हूँ, तो वो गंदा हो गया था। तो उसको ना अभी डिटर्जेंट इसमें रख के कम से कम पाँच छः मिनट तक ना इसको पान गर्म पानी में रहने दूँगी, फिर बाद में ना इसको धो दूँगी। तो अभी मैंने गैस ऑन करके सिम करके रखा हुआ है, थोड़ी देर में जो कपड़े हैं ना उसको धोऊँगी। और यहाँ पे मैं आई थी बेडशीट चेंज करने, जैसे ही मैं बेडशीट चेंज करने आई ऑस्कर आ गई बेड पे बैठने के लिए। तो मैंने उसको बोला ऑस्कर तुम बाहर जाओ, अभी ना मुझे ये कमरा सही करना और बेडशीट चेंज करनी है, जब बेडशीट चेंज कर लूँगी फिर तुम आना। तो बेचारी ना चली गई, वो ना समझ जाती है, कुछ भी उससे बात करो ना तो समझ जाती है कि मैं क्या बोल रही हूँ। तो ना आज ना ये वाले जो बेड है ना इसको भी मैं ब्रश से झाड़ रही हूँ, और जो मेरा मैट्रेस है गद्दा इसको भी ब्रश से झाड़ रही हूँ। और आप देखो जब मैं मैट्रेस झाड़ रही थी ना तो इसमें से धूल निकल रही थी, क्योंकि मैं मैट्रेस बहुत दिनों बाद झाड़ रही हूँ। और ये ब्रश ना बड़ा अच्छा है सच में, मेरे ना मतलब एक ब्रश से समझो कि बहुत सारा मेरा जो काम है ना वो हो जाता है। और यहाँ पे मैं लगा रही हूँ झाड़ू, क्योंकि अभी ऑस्कर गई थी बाहर और उसने ना मिट्टी विट्टी खोद के आई थी, उसके पैरों में बहुत सारी मिट्टी लगी थी, तो पूरे घर में वो चली तो कि, मुझे ना किरिर किरिर सा लग रहा था फ्लोर। मैं सोच रही थी अभी तक तो सही था, अभी अचानक से क्या हो गया, तो पता चला कि ऑस्कर जो है ना वो मिट्टी खोद के आई है। तो फिर मैंने जो है ना झाड़ू लगा लिया और सारे काम निपटा दिए। उसके बाद से ही जो मेरे दो डब्बे हैं ना, दोनों में आटा रखा हुआ था, तो दोनों ही खाली हो गया, आटा तो ख़त्म ही हो गया है। तो मैंने सोचा चलो अब गेहूँ, अभी मैंने ना गेहूँ भी दे दिया पिसवाने के लिए, शाम तक जो है ना पिस के आ भी जाएगा। तो मैंने सोचा तब तक ये जो डब्बे दोनों खाली हो गए ना तो इसको भी धो के रख देती हूँ, क्योंकि जब दोनों डब्बे खाली हो जाते हैं ना, चावल के हो या आटे के हो, तो मैं उसको धो देती हूँ, तो फिर ना सा, साफ साफ लगता है ना, अच्छा भी लगता है। और राशन धुले डब्बे में रखो ना तो देख के भी अच्छा लगता है। तो दोस्तों मैं ना अपने घर के काम में ना अपना आप को बिज़ी रखती हूँ, तो मुझे उसमें ना बड़ा सुकून मिलता है ना। दिन भर अपने काम करते रहो, अपना माइंड ना उसी में बिज़ी रहता है, तो खुशी भी मिलती है अपने काम में बिज़ी रह के ना। तो दोस्तों ये था मेरा आज का मॉर्निंग व्लॉग। I hope आपको मेरा व्लॉग पसंद आया होगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। Bye bye, take care.